Hello students and welcome to another lecture of law with ali. हम अब इस वीडियो में consideration का पार्ट टू देखेंगे और consideration का पार्ट टू जो है that is that is going to be part payment of the debt. और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप पहले पार्ट वन वाली वीडियो देख लें। मैंने आपको उसमें बता दिया था कि consideration क्या होती है, उसका नेचर एंड फंक्शन क्या है, सारा कुछ क्या है, डेफिनेशन वगैरह। अगर वो अभी आपको नहीं पता, आप सीधा इस वीडियो पे आ गए तो पहले वो वीडियो देखें जाके पार्ट वन। ये पार्ट टू है consideration की वीडियो का और इसमें हम बात करेंगे part payment of the debt की। Part payment of the debt का मतलब ये है कि consideration का ये रूल है कि अगर consideration, अगर आपने फॉर एग्जांपल कि आपने किसी के पैसे आपने लिए हुए हैं या आपने किसी को पैसे देने हैं, तो सपोज़ अगर एक अमाउंट आपने देनी है, आपने थाउजेंड पाउंड्स देने हैं, तो वो nine hundred and ninety nine pounds are not enough. Thousand का मतलब है आपने वापस भी थाउजेंड ही करने हैं, ठीक है। और part payment of the debt दे के आप किसी से ये प्रॉमिस नहीं ले सकते कि आप मेरे से बाकी के ना मांगो और आप मेरे पे केस ना करो बाकी के मांगने के लिए। That is not gonna happen, not possible. Pinnel's case के अंदर आ, सबसे पहले इसकी बात हुई थी सिक्सटीन ओ टू में पिनल्स केस के अंदर कि payment of a smaller sum than the debt itself on the date due can never relieve the liability of the debtor to pay the whole debt. कि आप थोड़े पैसे दे के अपनी लायबिलिटी रिलीव नहीं कर सकते कि आपने बाकी के पैसे देने हैं। पिनल्स केस में वो कहा कहता है कि वो कि सिंस ये पुराना केस है तो इसमें लिखा हुआ है गिफ्ट दे दें, कोई हॉर्स दे दें, कोई हॉक, कोई रोब, कोई चीज़ दे दें, लेकिन आपने डेट अपना पूरा करना ही है। ठीक हो गया। फॉक्स फॉक्स वर्सेस बियर 1884 के केस के अंदर इसका और फर्दर डेफिनेशन आपको मिलती है, एक्सप्लेनेशन कि डॉक्टर फॉक्स ने मिसेस बियर के 2090 पाउंड्स देने थे और उन्होंने जब नहीं दिए तो उन्होंने कहा कि मैं उन्होंने उनसे परमिशन ले ली कि मैं आपको इंस्टॉलमेंट्स में दे सकता हूँ, वैसे नहीं दे सकता। <clears throat> तो मिसेस बियर ने कहा कि अगर आप इंस्टॉलमेंट्स में देंगे तो मैं उसके ऊपर आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करूँगी। तो टेक्निकली स्पीकिंग वो कर सकती हैं बिकॉज वो ऑलरेडी आपको एक फेवर दे रही हैं, ठीक है। तो ये भी पॉसिबल है कि वैसे तो टेक्निकली consideration के हवाले से देखा जाए तो consideration आपने आ, उतनी ही देनी है जितनी आपने ली है, लेकिन अगर आप उसके ऊपर कोई फेवर दे रहे हैं तो पिनल्स केस के अंदर भी यही बात हुई थी और फॉक्स वर्सेस बियर के अंदर भी यही बात हुई थी। अच्छा, उसके बाद ये है कि अगर आप प्रेशराइज करके किसी को कहें कि वो accept less lesser amount accept कर ले, आप प्रेशराइज कर दें उसको, तो वो भी वैलिड नहीं है। डीएनसी बिल्डर्स वर्सेस रीस के अंदर भी जो बिल्डर्स थे, डीएनसी बिल्डर्स, वो मिस्टर एंड मिसेस रीस के लिए काम करते थे और उनके लिए उन्होंने कोई घर वगैरह कंस्ट्रक्ट करना था, तो 482 पाउंड उन्होंने देने थे, लेकिन वो ज़रा बैंक्रप्सी की तरफ चले गए, उनके फाइनेंशियल हालात ख़राब हो गए डीएनसी बिल्डर्स के।
तो हालात ख़राब होने की वजह से उन्होंने क्या फ़ायदा, नाजायज़ फ़ायदा उठा के मिस्टर एंड मिसेज रीस ने कहा कि हम आपको थ्री हंड्रेड पाउंड दे सकते हैं, फोर एट्टी टू नहीं दे सकते। तो उन्होंने थ्री हंड्रेड पाउंड एक्सेप्ट कर लिए कि चलो कुछ तो आए यार, नहीं भी पूरे आते तो। लेकिन द प्रॉब्लम इसके बाद में जब उन्होंने सू किया उसको रिमेनिंग अमाउंट के लिए तो वो वैलिड था, क्योंकि उनको आप किसी को प्रेशराइज करके भी थोड़ी अमाउंट नहीं दे सकते, that is not allowed, that is not valid. अब दो तरह की एक्सेप्शंस हैं इसकी कि लेसर सम दे के that can amount to good consideration, वैसे तो नहीं हो सकती नॉर्मल रूल पिनल्स केस के मुताबिक, लेकिन इसकी दो एक्सेप्शन हैं। एक एक्सेप्शन है अकॉर्ड एंड सेटिस्फैक्शन और दूसरी एक्सेप्शन है डॉक्ट्राइन ऑफ प्रोमिसरी एस्टॉपल, जो कि मेन पॉइंट है। अकॉर्ड एंड सेटिस्फैक्शन का यही है कि आप आ, कोई डिफरेंट consideration की फॉर्म ले लें, ओरिजिनल ऑब्लिगेशन के अलावा हट के कोई आपस में अकॉर्ड एंड सेटिस्फैक्शन के तहत कि अगर आप किसी की घड़ी खरीद लें एंड और पेमेंट जो है वो अर्ली पे कर दें, या आप आ, कह दें कि चलो कोई नहीं फोर नाइन्टी दे दो फाइव हंड्रेड की जगह टेन पाउंड बाद में दे देना, कोई बात नहीं, मैं नहीं मा, नहीं मांगता तुमसे, मतलब इस तरह आपस आपस में अगर अकॉर्ड एंड सेटिस्फेक्शन आपकी हो जाती है तो उससे आप काम चला लें। लेकिन जो मेन चीज़ है वो प्रोमिसरी एस्टॉपल है। Promissory estoppel is actually a doctrine जो कि एक इक्विटेबल रेमेडी है, इक्विटेबल डॉक्ट्राइन है। डॉक्ट्राइन ऑफ प्रोमिसरी एस्टॉपल ये कहता है कि फॉर एग्जांपल कि अगर आपने किसी के पैसे देने हैं और फॉर एग्जांपल आपने किसी को वन थाउजेंड पाउंड्स देने हैं और आप उसको कहते हैं कि यार नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पाउंड्स में दे सकता हूँ, वन थाउजेंड मैं नहीं दे सकता, वो आगे से मान जाए कि ठीक है तुम मुझे नाइन हंड्रेड पाउंड्स ही दे दो, थाउजेंड ना दो, ठीक है कोई बात नहीं, खाता खाता क्लियर है हमारा, कोई टेंशन नहीं है, तो बाद में फिर वो मांग नहीं सकता, उसके ऊपर प्रोमिसरी एस्टॉपल लग जाता है, ठीक है। लेकिन प्रोमिसरी एस्टॉपल लगने के लिए एक चीज़ ज़रूरी है कि एक तो आपका एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्चुअल ड्यूटी होनी चाहिए, एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप होना चाहिए, आपका कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए जिसके अकॉर्डिंग ये सब चल रहा है मामला। फिर क्लेमेंट को पता हो कि he is waiving some of his rights under the contract, और जो राइट्स उसने वेव की हैं डिफेंडेंट को पता हो कि डिफेंडेंट उसको क्लेमेंट को ये भी पता हो कि डिफेंडेंट जो है वो उस वेवर पे रिलाय भी करेगा, कि उसको पता है कि उसने कुछ वेव किया है, और डिफेंडेंट जो है वो इस प्रॉमिस पे भी रिलाय करेगा कि फोर गो हो गया है सम ऑफ द डेट, तो अब वो वापस नहीं मांगा जा सकता, ठीक है। तो doctrine of promissory estoppel actually stops the claimant from going back to on their promise, ठीक है। चूंकि इक्विटी ये कहती है कि दिस इज अनफेयर, कि एक दफ़ा आपने एक बंदे को कह दिया कि ठीक है भाई तुमने जितने देने दे दो, मैं बाकी के नहीं मांगूंगा, तो एक महीने बाद आपको याद आ गया और आपने बाकी के भी मांगना शुरू कर दिया कि दिस इज़ अनफेयर, ठीक है। ह्यूज वर्सेस मेट्रोपॉलिटन रेलवे में आ, ये होल्ड हुआ था कि creditors promise to accept part payment as full settlement should be binding, कि अगर आपने प्रॉमिस कर लिया कि ठीक है आप पार्ट पेमेंट दे दें और फारिग हैं और प्रॉमिस कर लिया बाकी के नहीं मानेंगे, तो वो प्रॉमिस बाइंडिंग है, फिर आप नहीं मांग सकते। जो मॉडर्न डेवलपमेंट है इसकी वो Central London Property Trust Limited versus High Trees House Limited, जिसको हाई ट्रीज केस कहते हैं, आप भी हाई ट्रीज केस लिख सकते हैं क्योंकि इस केस का नाम बहुत लंबा है, आपको पूरा नाम लिखने की जरूरत नहीं है, you can call it a High Trees case. तो इसमें भी ऐसे ही हुआ था कि डिफेंडेंट्स ने लीज किए थे ब्लॉक ऑफ फ्लैट्स ना क्लेमेंट्स के लिए 1937 में, वो देते थे, फ्लैट्स देते थे रेंट पे। तो जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुई तो आ, वो फ्लैट्स बिल्कुल ही खाली हो गए, कोई किराएदार वगैरह आते नहीं थे, लोगों लोगों का आना जाना ख़त्म हो गया क्योंकि वॉर शुरू हो गई। तो उन्होंने उसको बढ़ाने के लिए, उसको चलाने के लिए कह दिया कि हम ना रेंट को हाफ कर देंगे, मतलब रेंट की प्राइस हाफ कर देंगे। 1945 में वॉर ख़त्म हो गई, तो जो टेनेंट्स वहाँ रहते थे उनको उन्होंने कहा कि जी हम जो रेंट है वो वापस उसी में ले लेंगे जो पहले अमाउंट थी। लेकिन उन्होंने एक और बात कर दी, उन्होंने कहा कि हम अब भी जो अब आप आइंदा से जो आप रेंट देंगे वो आप उतना देंगे जितना पहले था, वो हाफ वाला जो ऑफर है वो ख़त्म हो गई, एक्सपायर हो गई, अब प्रॉपर रेंट जो पहले वाला था वही होगा। लेकिन उन्होंने साथ ये भी कह दिया कि जो पहले आपने हाफ हाफ दिए हुए हैं वो भी पूरे करें। तो कोर्ट ने उसके ऊपर प्रोमिसरी एस्टॉपल लगा दिया कि नहीं, जब आपने पहले वाला हाफ रेंट लिया था वो आपने खुद ही एक्सेप्ट कर लिया था कि अब हम हाफ लेंगे और उसके बाद और कुछ नहीं लेंगे, तो वो वो वैसे ही रहेगा। आगे से फ्यूचर में आप पैसे बढ़ा सकते हैं, जो पिछले हाफ आपने एक्सेप्ट किए हैं वो हाफ ही थे, हाफ ही रहेंगे। और लास्ट पॉइंट इसका ये है कि ये जो डॉक्ट्राइन है ये एज आ शील्ड यूज़ होनी चाहिए, एज अ सॉर्ड नहीं यूज़ हो सकती। आप इस डॉक्ट्राइन किसी का नाजायज़ फ़ायदा, जैसे डीएनसी बिल्डर्स वर्सेस रीस का हम दोबारा इसमें एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जैसे उन्होंने प्रेशराइज करके उनका मजबूरी का नाजायज़, डीएनसी बिल्डर्स की मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठा के मिस्टर एंड मिसेज रीस ने उन्हें थोड़े पैसे दे के कह दिया था कि हम इतने ही दे सकते हैं, और उन्होंने भी मजबूरन मान, मान लिया कि ठीक है चलो यार इतने ही दे दो, कोई बात नहीं। तो ये किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाने वाली बात है। तो उसके बाद जब केस होगा तो आप कहेंगे नहीं जी प्रोमिसरी एस्टॉपल लग गया, इन्होंने पहले मान लिया था कि ये थोड़े ले लेंगे, अब ये पूरे नहीं मांग सकते। तो ऐसे नहीं होता। प्रोमिसरी एस्टॉपल इक्विटी कभी भी आपको हेल्प नहीं करेगी when you are not coming with clean hands. तो ये क्लीन हैंड्स जो है ये एक्चुअली मेटाफोरिकली यूज़ हुआ है। क्लीन हैंड्स का मतलब नेक नियति से अगर आप इक्विटी का सहारा नहीं ले रहे तो इक्विटी आपकी हेल्प नहीं करेगी। तो यहाँ पे साफ पता लग रहा है कि आपकी इल इंटेंशन है, आप किसी का आप दे सकते थे उसको पूरे पैसे, लेकिन मजबूरी का फ़ायदा उठा के आप पूरे पैसे नहीं दे रहे। डीएनसी बिल्डर्स भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, कॉम वर्सेस कॉम भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और this is all about the part payment of the debt. और अगर इसका क्वेश्चन भी आता है तो या तो वो ऊपर वाले पार्ट का आता है, पार्ट जो पास्ट consideration है या एग्जिस्टिंग ड्यूटी है विलियम वर्सेस रॉफी ब्रदर्स, या इसका अलग से नीचे वाला क्वेश्चन आएगा वो प्रोमिसरी एस्टॉपल के ऊपर आता है इसका क्वेश्चन। तो इसलिए मैंने लेक्चर्स भी इसको डिवाइड करके बनाया। अगर इसकी इवैल्यूएशन देखें तो technically speaking doctrine of consideration reality में कोई ऐसी ऐसा डॉक्ट्राइन नहीं है, ठीक है। uh, इसके बारे में कन्फ्लिक्टिंग आइडियाज़ हैं, ये इवैल्यूएशन के पॉइंट्स आपको मैं बता रहा हूँ।
जो मेन कॉमन फॉर्म्स हैं वो दो ही हैं, एग्जीक्यूटेड, एग्जीक्यूटरी, उसके अलावा कोई फॉर्म नहीं। और दूसरा पॉइंट इसका ये है कि जनरल प्रिंसिपल Contract Law का ये कहता है कि जो इनफॉर्मल ग्रेचुअस प्रोमिसेस होते हैं वो अनएनफोर्सेबल होते हैं, लेकिन अगर उन प्रोमिसेस के अंदर इनकॉर्पोरेशन आप फॉर्मल कर दें बाय डीड या बाय उसको consideration के साथ सपोर्ट कर दें तो वो फॉर्मल भी हो जाते हैं। तो यहाँ भी consideration का यूज़ होता है क्योंकि इनफॉर्मल डीड्स को फॉर्मल भी बना देता है। अगले लेक्चर में अब फर्स्ट यूनिट के लास्ट चैप्टर की बात करेंगे, कैपेसिटी। तो स्टे ट्यून्ड उसके लिए। I will see you in the next lecture. Bye bye.